नमस्कार रतनगड धार्मिक चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत मैं रतनवर्मा आपका तहन दिल से स्वागत करता हूं मेरा यह धार्मिक चनल है मैं इस चनल पर हमेशा आपको धार्मिक कारेकर्म दिखलाता हूं और आज मैं आपको लिए चलता हूं रतनगड के अंदर सिरी बाल व्यास कॉमल की सोरीजी बाल व्यास कॉमल की सोरीजी से हम दो बात करके आपको बतलाते हैं कि दरंग के बारे में इनको कितना ज़्यादा ग्यान है और ये अपने मदुरवारी से कितने सुंदर सुंदर परवचन करते हैं और इनसे जो भी अमारे व्हुक्त अएंगे आज बदाऊंगा क्योंकि मेरा ये दार्मिक चैनल है इस चैनल पर मैं हमेशा दार्मिक कारेकरम दिखाने के आपको कोशिश करता हूँ करता हूँ और मैं यह चाहता हूं कि कि आपको थोड़ सा इनके बारे में जो भी बाते हैं या इनका जो भी इन आहिको मैं आपको बस्लाता हूँ मैं एक बाद इनको नमस्कार करता हूब कुमल की सुर्जी से नमस्कार जी राशुंदर पर्लचन देते हैं और कथा भी करते हैं तो आज मैं इंसे पहला स्वाल इंसे पुछूंगा कि बागवत का अर्थ क्या है आप हमें थोड़ा अमारे जो दर्सक है हजारों दर्सक अभी यह आने वाले समय के दर आपके इस कारे करम को देखेंगे तो आप ज़रा अपने मदूर वाने से उनको यह बतलाईए कि बागवत का अर्थ क्या है देखिए सबसे पहले तो मैं आपके यूटूब के सबी स्रोटाओं को दर्सकों को मेरी और से इरादेना देते ना चाहूंगे बहुत बहुत अन्यवाज जी आपका उसकी बाद मैं बताना चाहूंगी कि भागवत जो है उसका पूरा नाम स्विमत भागवत महा पुरानी यह वेदव्याजी द्वारा रचित है आपने पूछा भागवत जी का आर्थ तो भागवत का साधार अंतर्थ है यह चार बना भागवत बहुत अच्छी ग्यान की बात बतलाई है हम इनसे दूसरा सवाल इनसे पूछते हैं कि इसमें कितने सलोक हैं वह आप हमारे को अपने स्रीबुक से बताईए जी भागवत कथा में संपुन भागवत कथा में वेदव्याज जी ने जितनी सलोक बताए हैं वह अठारे हजार सलोक जो भगवान नारायन ने अठारे हजार सलोक की भागवत बनाई है उसके बाद इसे चार सलोकों में पूंड किया गया जिसे चतो शलोक की भागवत भी क आखागवत जो बीसिक्ट को सुनानिये और नारहन भगवान ने नियत्याओक्ट प्रणकर के में आप बहुत छोटी बच्ची हैं किंगे कि बताते हैं कि इस तो भागवत में आता है कि वक्ती कितने परकार की है प्रहलाज सरित्र में प्रहलाज जी जो है अपने पिता हिरनी कसी पुजी से वर्नंग करते हैं कि जब पिता जी पूछते कि पुत्र तुम्हारे भगवान का है तो प्रहलाज जी बताते कि पिता जी स्रिष्टी में सा कोई कन नहीं जहां मेरे भगवान नहीं हो अच्छा तो तुमारे भगवान मुझे क्यों नहीं दिखते हैं देखो मेरे यह जैज जैसे बता रहे हैं मेरे रोंटे खड़े रहे हैं वास्ते इनकी बात में बहुत ज़्यादा दुम है भगवान के बातों में हां जी तो बताते हैं प्रेलाजी महराज कहते हैं पिता जी भगवान कैसे देखते हैं भगवान को देखने के लिए द्रिष्टी होनी चाहिए अभी आपने माया की द्रिष्टी है जिस दिन आपकी आँखे बक्ती से सराबोर हो जाएगी यानिकि जब आप भगवान जो मुझे दिखता वो आपको भी दिखेंगे अच्छा तो प्रेलाज जी बताते हैं श्रवनम किर्टनम विष्णो स्म्रणम पाद सेवनम अर्चनम बंदनम दाश्यम सक्ष्यम आत्मिन वेदनम पिता जी यह नो प्रकार की भक्ति है और इसी भक्ति का वर्णन जो है श्रीमर राम्चरित मानस में रामजी सवरीजी से कर रहे हैं कि तोसी दाजी बता रहे हैं प्रथम भगती संतंकर संगा और दूसरी रतिमम कथा प्रसंगा तो देखे भक्ति वैसे तो नो प्रकार की है और भक्ति तो भाव की बाद है भाव जिसमें होता है भक्ति उसके रदे में जागरित होती है और भक्ति ही परमात्मा को पानी का सर् किनी स्थानों पर हैं हम बालिगाज जी जो कुमल कि उस्वरीजी से स्वाल पूछते हैं देखे जी कल्यूग का निवास यह भी आपने भागवत से रिलेटिट पूछा है तो मैं अपनी मतिनुसा रुपतर देना चाहूंगी भागवत में वर्णन आता है कि राजा परिक्ष का था जगवान श्रीकृष्णा को परम धाम को जा जुके थे तो द्वापर के अंतिम्स समय में कल्यूग आता है और कल्यूग आने के बाद जो माता और एक बैल पे अचार करता है उस समय राजा जो है उनका बड़ा ही आक्रोष देखने में आता राजा बैल के पास आते और उसे कल्यो को डंड देते हैं कि वही तु मेरे राजे में मेरी माँ गव माता को क्यों पिलिद करता है यह तो मेरी माँ है तो कल्यो जांग गया यही राजा है मुझे माँ देगा तो राजा की शरन में पढ़ गया तो राजा ने पूचा तुम कौन हो बेले महराज मैं कल्युग हूँ तो मेरी राज़े हूँ लिदु मेरे राज़े भी Inspector पूचा गुब माता से आप को स nelin umNya अंहों ने उत्तर दिया जी मैं प्रत्वी हूँ बैल से पूछा आपको ने तू wildlife ने का जि मैं धर्म एक कल्यूग आख चुका है तो began धर्म जो था उसके तीन चरण कट चुके थे ये कल्यूग चो था चरण काकने में लगा है तो पूछा कि कल्यूग से कहा तुन्हीं आसरी भाग जा कल्यूग ने कहा है देव इस रिष्टी पर आपका ही राजिय में कहां पे जाओं तो राजा परिक्षित ने उस समय उन्हें चार स्थान दिये जो मैं आपको बताते हैं